डिसस करने वाले हैं जैसे अगर आपको बोल कर टाइपिंग करना है कोई आपको ठिसिस लिखना है या कोई पैराग्राफ लिखना है कोई डाकुमेंट क्रेट करना है हिंदी में या इंग्लिस में तो आप से अगर टाइपिंग नहीं आती कीबोर्ट से आप टाइपिंग नहीं आती तो आप बोल करके किस तरह से फास्ट टाइपिंग कर सकते हैं इसके लिए हम यहाँ पे बताने जा रहा है तो आपको यहाँ पर गूगल पर जाना है यह है आपसन Google Drive पे आपको जाना है इसके बाद आपको यहाँ पर New पर क्लिक करना है New पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर Google Docs तो Google Docs पे आपको क्लिक करना है तो Google Docs खुल जाएगा Google Docs उसी तरह से है जिस तरह से आपका MS Word है लेकिन MS Word आपका आफ लाइन चलता है और Google Docs आपका आफ लाइन कार करता है Google Docs MS Word जैसे ही काम करता है जैसे कि हमने बताया कि MS Word आफ लाइन काम करता है जबकि Google Docs आफ लाइन काम करता है ठीक है और यहाँ पर Untitled Document जहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर क्लिक करना है आप अपनी फाइल का नाम क्या देना चाहते हो जैसे कि हमने यहाँ पर फाइल का नाम दे दिया इसको हटा देते हैं इसका नाम दे दिया हमने My Files और बस जैसे ही आप करसर आप बाहर रखोगे या इंटर करोगे तो आटोमेटिक यह सेविंग टू ड्राइब्स यह गूगल ड्राइब पर सेव हो जाएगा आपको कहीं पर सेव करने के लिए क्लिक नहीं करना पड़ेगा अब यहाँ पर आपको टाइब करना है बोल करके तो इसके लिए आपको second step करना क्या है कि tools में जाना है tools में आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है आप सार्व voice typing इसके लिए shortcut की भी दिया गया है control shift yes दिया है या फिर आप यहाँ पर voice typing पर क्लिक करेंगे और जैसे ही voice typing पर क्लिक करेंगे तो यहां पर यह टूल खुल जाएगा अब आपको अगर इंग्लिस में करना है तो इंग्लिस भी कर सकते हैं अगर आपको हिंदिम करना है तो आपको यहां पर क्लिक करना है और यहां पर आपको हिंदी ढूर लेना है हिंदी कहां पर है यहां पर देखना है करना है तो हिंदी पर टिक करना है ओके इसके बाद वाइस इंपुट करने के लिए आपके पास हेड़ फोन या इयर फोन होना चाहिए जो कि आप अपने लैप टॉप में सिस्टम में या मुवाइल सिस्टम पे आप लगाओगे और लगाने के बाद यहां पर सेटिंग करने क चुरू हो जाएगा आप यहां पर देख रहे हो कि आप जो बोलोगे यहां पर हू बहू टाइप होता जाएगा जिससे आपका कार्य काफी आसान हो जाएगा अब इससे अगर आपको कॉपी करना है और कॉपी करके कहीं दूसरी जगह पे ले जाना है तो आप इसको कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं इसको पहले सलेक्ट कर लीजिए सलेक्ट करने के बाद आप इस टेक्ष्ट को कॉपी पेस्ट कर सकते हैं यह देखिए इसको हमने कॉपी किया और अगर आपको जहां भी ले जाना है वहां पर ले जागर कि आप पेस्ट कर सकते हैं और आप अपना काम कर सकते हैं ओके यह देखिए हो गया टाइपिंग इसी तरह से आपको इंग्लिस में टाइपिंग करना है तो यहां से आपको इंग्लिस सलेक्ट करना होगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अपना है